जब किसी छोटी बाली का पर बलादकार होता है कितनी दर्दनाग गटना है जी लेकिन क्या हम यह कहेंगे कि तुम्हारी सरकार में इतने होते थे मेरी सरकार में इतने होते हैं मैं समझता हूँ इससे बड़ा गड़त रास्ता नहीं हो सकता है बलादकार बलादकार होता है जो हर माजभ पूहते हैं, कहा गई थे, क्यों गई थी, विए क्यों गई थी, जो भी आप पानीत है, किसी को मिली थी, ठोब करें, आपका बात कर। जो किसी को बात करेंगा, किसी को बात करेंगा हैं? अरे बेटियों को तो सब पूछ रहे हो, कभी बेटों को तो पूछो कहां गए थे? यह बात मैं अलाल के लिए सकाई थी, और मैं मानता हूँ यह बुरा ही समाज की हैं, व्यक्ति की हैं, विक्रुती हैं, सब होने के बावजुद भी, देश के लिए चिंता का विशे हैं, और यह पाउप करने माला किसी का तो बेटा है, उसके घर में भी तो मा है, मेरी दुरुष्टी से बेसबरी एक तरुनाई की पहचान भी है, और आपने देखा होगा, जिसके घर में साइकल है, उसका मन करता है, स्कूटर आजाए तो अच्छा है, स्कूटर है तो मन करता है, और फोर्विलर आजाए तो अच्छा है, यह अगर जजबाई नहीं है, तो कल साइकल भी चली जाएगी, तो कहेंगा, छोड़ो यार, बस पे चली जाएगे, तो वो जिन्दगी नहीं है, और मुझे खुशी है, कि आज सवासो करोड देश वाजशों के दिल में, एक उमंग, उत्सा, आशा, अपेक्षा, यह उभर करके भाहर आ रही है, मैं मानता हूँ, मोधी सरकार की भरपूर अलोचना होनी चाहिए, हर प्रकार से अलोचना होनी चाहिए, क्रिटिसिजम से ही तब करके डेमोक्रेसी पनप्ति है, मेरी चिंता अलोचना नहीं है, दुर्भागे यह हैं कि अलोचना करने के लिए बहुत रिसर्च करना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, कि उसकी बारी की में जाना पड़ता है फैक्स और फिकर इखर्टे करने पड़ते हैं हिस्ट्री फुरी निकालनी पड़ती है अब आज ऐसी आपा धापी का समय है कि किसी अपा इसना टाइम ही नहीं है कि बहुत कम लोग हैं जो अब यह काम कर पाते हैं अजा हरे को इतनी तेजी हैं कि भैई फ्रेंटी फॉर बाई सेवन कि मैं आगे निकलू ब्रेकिंग निउज मैं दूँ या वो दे आपा धापी का यूग है और इसलिए क्रिटी सिजम ने दुर्भाग्य से उस मर्यादाओं को तोड़ करके एलिगेशन का रूप ले लिया है लोग तंत्र की अगर सबसे बड़ी ताकत है तो क्रिटी सिजम है और लोग तंत्र की सबसे विनाशक कोई रास्ता है तो वो एलिगेशन है इस पांच वर्स पहले की सरकार की तुलना में हम कहां है यह अगर कंपरेटिव देखोगे मैं दावे से कहता हूँ हर परामिटर में देश के लिए अच्छा करने में कोई कमी हमने नहीं रखी है मेरे भीतन एक भरपूर विश्वास पड़ा है कि मेरे देश में अगर लाखों समस्याएं हैं तो सवासो करोड समाधान भी है अगर मिलियन प्राब्लेम्स है तो बिलियन सल्यूशन भी है सवासो करोड देश माध्यों की शक्ति पर मेरा भड़ा है मैं गल्तिया कर सकता हूँ लेकिन बद इरादे से गलत कभी नहीं करूँगा तीन चीजे हैं बच्चों को पढ़ाई युवा को कमाई बुजूर्गों को दबाई जब कोई टर्रिजम एक्सपोर्ट करने का उद्द्योग बना करके बैठा हो मेरे देश के निर्दोस्त नागरिकों को मौत के घाट उतार दिया जाता हो युद्ध लड़ने की ताकत नहीं है पीट परवार करने के प्रयास होते हो तो ये मोदी है उसी बहाँसा में जवाब देना जानता है तर्दम एक्सपोर्ट करने वालों को पता होना चाहिए कि आप हिंदुस्तान बदल चुका है कि आप हिंदुस्तान बदल चुका है